Hello student, set के पिछले लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि Set क्या होता है और Set को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो वहाँ हम लोगों ने देखा था कि Set को दो फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, roster form और set builder form. आज हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखेंगे जहाँ पर एक फॉर्म से Set को दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करना सीखेंगे। तो क्वेश्चन है वह हम लोग देखते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है convert in set builder form. कुछ Sets गिवन है और roster form में गिवन है और इसको हम लोग को set builder form में लिखना है। तो देखिए, ये बताया गया था कि अगर आपको set builder form में लिखना है तो जो एलिमेंट पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं उस पैटर्न को समझना होगा। अगर हम उस पैटर्न को समझ गए तो फिर उसको बहुत ईजिली set builder form में हम लोग लिख पाएंगे। देखते हैं, पहला क्वेश्चन है। तो आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे एक Set है ए और इसमें कुछ अल्फ़ाबेट लिखे गए हैं S N D Y A U. अगर इसको आप ध्यान से देख रहे हैं तो यह देख रहे हैं कि यह संडे वर्ड की स्पेलिंग है। संडे वर्ड में जो लेटर यूज हुआ है वह यहाँ पर लिखा गया है। तो इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं। क्या बताया था कि जनरल एक्स लिख दीजिए, फिर जो एक कंडीशन को फॉलो कर रहे हैं यह एलिमेंट, उस कंडीशन को लिख दीजिए। तो क्या X is a letter of word Sunday, मतलब यहाँ पे हम लोगों ने क्या लिख दिया, यहाँ पर देखिए यक्स क्या है, एक लेटर है। किसका लेटर है? संडे वर्ड का। तो इसका मतलब है कि यक्स की एक वैल्यू जो है यस होगी, यक्स की एक वैल्यू you होगी, इसी तरीके से एन डी ए वाई। तो ये देखिए, इस Set को हम लोगों ने roster form से set builder form में कन्वर्ट कर दिया। अब दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। बी is equal to, यहाँ पर देखिए वन थ्री फाइव सेवन। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि आठ नेचुरल नंबर यहाँ पर लिखे गए हैं ना। तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, x such that x is an odd natural number. ठीक है, अभी आप इसको अल्टरनेट वे में लिखना चाहें तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं। ध्यान देंगे, x such that x is equal to two n minus one. आप ये ऑब्जर्व करते हैं कि आड नंबर को टू एन माइनस वन या टू एन प्लस वन के फॉर्म में भी लिख सकते हैं ना। तो इसको लिख दिया x is equal to two n minus one और यहाँ पर n element of n। अब देखिए n की वैल्यू आप सब्स्टिट्यूट करिए, वन रखिए, देखिए वन आ रहा है, टू रखिए थ्री आ रहा है, थ्री रखिए फाइव आ रहा है, फोर रखिए सेवन आ रहा है एंड सो ऑन। इसका मतलब है कि आप इस Set को ऐसे या फिर ऐसे लिख सकते हैं। देखिए आप लिखने के कई तरीके वे हो सकते हैं, कई वे में आप लिख सकते हैं, मीनिंग उसकी सही निकलनी चाहिए। तो हम लोग इस एग्जाम्पल को इस तरीके से देख पा रहे हैं। उसके बाद देखिए तीसरा क्या है, यहाँ पे टू फोर सिक्स एट, तो इसको अगर आप जब कर रहे हैं तो यह सभी आठ नंबर लिखे हैं ना, तो आप इसको इसी वे में अगर लिखेंगे तो x such that x is equal to two n, n element of n, या फिर आप ऐसे लिख सकते थे x x is an even natural number. ठीक है, फोर्थ पार्ट पे आते हैं। देखिए यहाँ से डी क्या है, डी में लिखा गया है one four nine sixteen and so on. तो अगर ये देख रहे हैं कि यह परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, है ना, वन है, फोर है, नाइन है, सिक्सटीन है, तो आप इसको लिख सकते हैं x such that x is a perfect square number. या फिर आप इसको देखिए ऐसे भी लिख सकते हैं x such that x is equal to n square n element of n। अब देखिए यहाँ पर वन रखिए, वन आ रहा है ना, टू रखेंगे फोर, थ्री रखेंगे नाइन, फोर रखेंगे सिक्सटीन एंड सो ऑन। अब इसके बाद देखिए यह जो ई है, अगर हम इसमें पैटर्न पकड़ने की कोशिश करें तो देख रहे हैं जीरो थ्री एट फिफ्टीन, इसका मतलब ये जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स हैं उनके एक पहले के नंबर्स लिखे गए हैं। जैसे वन होता है ना तो जीरो, फोर है तो थ्री, नाइन है तो एट और सिक्सटीन है तो फिफ्टीन। तो आप इसको लिख सकते हैं x such that x is equal to n square minus one n element of n। ठीक है, सिक्स पार्ट पे आते हैं। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एफ। अब इसमें देखिए नंबर है one, one upon two, one upon three, one upon four, one upon five. तो इसका मतलब है कि यहाँ पर इसको x such that x is equal to one upon n, देखिए ये फॉर्मेट है ना, और यहाँ पर n natural number है। अब एक बात ध्यान देंगे कि यहाँ पे वन रखेंगे वन अपान वन मतलब वन, टू रखेंगे वन अपान टू, थ्री रखेंगे वन अपान थ्री, फोर रखेंगे वन अपान फोर, फाइव रखेंगे वन अपान फाइव। अब इसके बाद देखिए नंबर नहीं लिखने हैं ना, तो यहाँ पे आपको लिमिट भी लगा देनी पड़ेगी n less than or equal to five.
तो हम लोग इस क्वेश्चन को roster form में जो गिवन था उसको set builder form में कन्वर्ट कर पाए। अब देखिए एक क्वेश्चन हम लोग लगाएंगे जहां पर set builder form से roster form में आएंगे, और इस बात को ध्यान रखेंगे roster form से set builder form में आने के लिए थोड़ी ज़्यादा वर्क करनी पड़ती है और set builder form से roster form में आना थोड़ा आसान होता है। तो इस एग्जाम्पल को हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो देखिए पहला Set है ए, और इसमें देखिए कैसे नंबर्स लिखे गए हैं, x is equal to n square minus one और यह नेचुरल नंबर है। तो सब्स्टिट्यूट करिए n की वैल्यू यहाँ पर, x निकालिए जो इसके एलिमेंट है, वन रखेंगे कितना जीरो आएगा, है ना, टू रखेंगे थ्री आएगा, थ्री रखेंगे एट आएगा, और इस तरीके से इसके एलिमेंट आप लोग पा सकते हैं। अब ऐसे देखिए दूसरा Set लिखते हैं बी, यहाँ पर ध्यान देंगे x such that x is a prime number, x क्या है, प्राइम नंबर है। तो अब यहाँ पे हम लोग x की वैल्यू देखिए, प्राइम नंबर क्या होता है, two, three, five, seven, eleven and so on. तो अब देखिए ये जो क्वेश्चन था set builder form में गिवन था और इसको हम लोग roster form में चेंज कर पाए। इसका मतलब देखिए कंक्लूजन क्या है कि अगर roster form में दिया है और set builder form में चेंज करना है तो आपको पैटर्न पकड़ना पड़ेगा कि जो एलिमेंट है उस Set के वह किस पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। और अगर set builder form में है, roster form में लिखना है तो आप x की वैल्यूज़ कंडीशन के बेसिस पे निकालते जाइए, set builder form में आप Set को कन्वर्ट कर पाएंगे roster form में। तो आज ये जो दो क्वेश्चन हम लोग लगाए इस बेसिस पे सीखा कि set builder form से roster form में और roster form से set builder form में कैसे आ सकते हैं। देखेंगे टाइप of sets, तो हम लोग यह जानेंगे कि भाई Set कितने टाइप के होते हैं। तो देखिए हम लोग शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखेंगे Empty set. देखिए डेफिनेशन क्या लिखी गई है, a set has no element is called empty set. मतलब क्या, ऐसा Set जिसमें कोई एलिमेंट नहीं हो, ऐसे Set को हम लोग कहेंगे Empty set. देखिए Empty set के और भी कई नेम हैं, void set, null set, vacant set, इन सभी नामों से हम लोग Empty set को जानते हैं। मतलब क्या हुआ, डेफिनेशन क्या है, ऐसा Set जिसमें कोई एलिमेंट क्वालिफाई नहीं कर पाए, ऐसे Set को हम लोग कहते हैं Empty set. एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए लिखा है ना, A is equal to x such that x element of N and x less than one.
तो यह एक ऐसा Set लिखा गया है जिसमें नेचुरल नंबर हैं, ऐसे नेचुरल नंबर है जो वन से छोटे हैं। तो अगर आप देख रहे हैं, अगर हम आपसे पूछते हैं कि भाई वन से छोटे नेचुरल नंबर बताइए, तो डेफिनेटली आप कहेंगे कि नहीं, ऐसा कोई नंबर नहीं है जो नेचुरल नंबर भी हो और साथ में वन से छोटा भी हो। इसका मतलब है कि कोई भी एलिमेंट इसमें क्वालिफाई नहीं कर पाएगा, इसलिए यह जो Set होगा वह Empty set होगा और सिंबल के फॉर्म में आप लोग फाइव से दिखा सकते हैं। देखिए और भी एग्जाम्पल देखते हैं। अगर हम कहते हैं the collection of all the human being whose height more than twenty feet, मतलब ऐसे लोगों का कलेक्शन जिसमें ऐसे लोग हैं जिनकी हाइट ट्वेंटी फीट से ज़्यादा है। तो अगर आप देखिए सोचेंगे तो देख पाएंगे कि कोई ऐसा ह्यूमन बीइंग नहीं पॉसिबल है जिसकी हाइट ट्वेंटी फीट से ज़्यादा हो। इसका मतलब यह भी जो Set है वह Empty set है। ठीक है, तो हमें लगता है कि आप समझ गए होंगे empty set और नल Set और वाइड Set और वैकेंट Set क्या होता है। अब देखते हैं अगले डेफिनेशन, Singleton set. देखिए नेम से क्लियर है, Singleton set मतलब ऐसा Set जिसमें एग्जैक्टली एक एलिमेंट हो, ऐसे Set को हम लोग कहेंगे Singleton set. तो एग्जाम्पल के तौर पे देखिए यहाँ पर एक Set लिखा गया ए जिसमें एग्जैक्टली एक एलिमेंट है टू, है ना, तो इसको हम लोग कह देंगे Singleton set. ठीक है, अगली डेफिनेशन देखते हैं, finite set. तो कहा गया the empty set phi and a set has finite number of element is called finite set. मतलब या तो एक वह Set वैकेंट होना चाहिए, खाली होना चाहिए, या फिर ऐसा Set होना चाहिए जिसमें लिमिटेड नंबर ऑफ एलिमेंट हो, मतलब फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट हो, मतलब काउंट कर सके कि कितने एलिमेंट है। तो ऐसे Set को हम लोग कहेंगे finite set. अब देखिए इसके बहुत से एग्जाम्पल हो सकते हैं। जैसे यह Set लिखा गया one two three four five, तो हम पूछते हैं भाई कितने एलिमेंट है, तो आप आंसर देंगे फाइव, है ना। तो इसका मतलब है कि यह कैसा Set है, finite set है, क्योंकि आप इसमें एलिमेंट को काउंट कर पा रहे हैं। ठीक है, अब देखते हैं infinite set. तो कहा गया कि ऐसा Set जो कि फाइनाइट नहीं है, ऐसे Set को हम लोग कहेंगे infinite set. मतलब अगर Set फाइनाइट नहीं है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, infinite set. इसका मतलब इस Set में अनलिमिटेड एलिमेंट होंगे, मतलब एलिमेंट को काउंट कर पाना पॉसिबल नहीं होगा। अब ऐसे Set के बारे में बात करेंगे तो देखिए Set ऑफ रियल नंबर है ना, रियल नंबर के Set को आप काउंट नहीं कर सकते। जैसे वन, अब उसके बाद क्या, कितने, जितने एंडलेस नंबर हैं इसमें नंबर्स आते जाएंगे, आप बड़ा से बड़ा नंबर लिखेंगे उससे भी बड़े नंबर्स होंगे। तो ये जो रियल नंबर का Set है वह एक infinite set है। और भी एग्जांपल अगर देखते हैं, देखिए नेचुरल नंबर का Set, यह भी infinite set है, एंडलेस है, नंबर लिखेंगे उसके आगे भी नंबर्स हैं। अगर हम कह रहे हैं कि the collection of all the points in this plane, मतलब इस वाइट बोर्ड पे जो पॉइंट्स बनेंगे उनका कलेक्शन, तो आप कितने पॉइंट बना सकते हैं, इनफाइनाइट। इसका मतलब है कि यह भी Set जो है infinite set है। तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा Empty set क्या है, Singleton set क्या है, finite set क्या है, infinite set क्या है। ठीक है, अब इसके बाद देखिए हम लोग यह देखेंगे कि इक्वल Set क्या है। तो देखिए अगर दो Set बिल्कुल आइडेंटिकल है, बिल्कुल आइडेंटिकल है, मतलब पहले Set में जो जो एलिमेंट है वही एलिमेंट दूसरे Set में भी है, तो ऐसे दो Set को हम लोग कहेंगे इक्वल Sets. मतलब दो Set अगर बिल्कुल आइडेंटिकल हैं तो उसको हम लोग कहते हैं इक्वल Set. अब उसके बाद देखिए एक हम लोग टर्म की बात करते हैं इक्विवेलेंट Set. कैसा? Equivalent sets. तो अगर दो Set ऐसे जिसमें इक्वल नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो, मतलब एलिमेंट सेम नहीं हो हो या ना हो, लेकिन नंबर ऑफ एलिमेंट सेम हो। जैसे एक Set में फाइव एलिमेंट है और कोई और दूसरा Set है उसमें भी फाइव एलिमेंट है, तो ऐसे दो Set को हम लोग कहते हैं इक्विवेलेंट Set. मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट्स अगर दो Set में सेम है तो उसको हम लोग कहेंगे क्या? Equivalent sets. ठीक है, तो यह इक्विवेलेंट Set क्या होता है और इक्वल Set क्या होता है यह हम लोग जानें। एक और टर्म की बात करते हैं हम लोग, देखिए cardinal number of set. Cardinal number, किसी Set का कार्डिनल नंबर क्या होता है? तो अगर देखिए कोई Set अगर ए है तो अगर मान लीजिए ए वन टू थ्री है, फाइव, यह एक Set ए है, तो अगर हम ये पूछते हैं कि भाई Set में कितने एलिमेंट्स हैं तो आप काउंट करके बताएंगे फोर। तो इसी को हम लोग कहते हैं कार्डिनल नंबर ऑफ Set. मतलब अगर Set ए लिखा गया है तो अगर हम कार्डिनल नंबर कैसे लिखेंगे, या सिंबल यूज करेंगे एन ए, और इसमें कितने एलिमेंट हैं फोर, तो हम ऐसे कहें कि इस Set में फोर एलिमेंट है, या हम कहेंगे cardinal number of set A is equal to four. यह ध्यान देंगे कार्डिनल नंबर finite set का ही डिफाइंड है। अगर वह finite set फाइव है तो उसका कार्डिनल नंबर जीरो, अगर कोई finite set है जिसमें हंड्रेड एलिमेंट है तो उसका कार्डिनल नंबर हंड्रेड। इसका मतलब कार्डिनल नंबर का मतलब क्या हुआ? Number of distinct element of finite set is called cardinal number. मतलब किसी finite set में जितने डिस्टिंक्ट एलिमेंट होंगे उसको हम लोग कहेंगे कार्डिनल नंबर ऑफ उस that set, मतलब उस Set का कार्डिनल। अब हम लोग subset के बारे में सीखेंगे। तो पहले डेफिनेशन देखते हैं। लिखा गया है set B is called subset of set A if all elements of B also in A। मतलब बी एक Set है, अगर बी के सभी एलिमेंट Set ए में हैं तो हम लोग कहेंगे कि बी ए का subset है। सब मतलब देखिए वर्ड से मतलब है सब, मतलब छोटा Set. तो अब डिनोट कैसे करेंगे? डिनोट करेंगे B is the subset of A। अब देखते हैं एक एग्जांपल से। देखिए एक Set हमने ए लिया है वन टू थ्री और एक Set हमने बी लिया है वन टू। अब देख रहे हैं कि जो बी के सभी एलिमेंट हैं वह ए में है ना, तो इसका मतलब है कि हम लोग यह कहेंगे कि बी ए का subset है। मतलब बी में कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं होना चाहिए जो ए के बाहर का हो। अगर यह बात है तो उस Set को कहेंगे, मतलब बी को कहेंगे ए का subset है। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए सी वन फाइव है, क्या सी के सभी एलिमेंट ए में है? तो कहेंगे नहीं, सी के सभी एलिमेंट ए में नहीं है ना। फाइव सी में एक ऐसा एलिमेंट है जो ए में नहीं है, तो हम लोग इसको कहेंगे सी ए का subset नहीं है। और कैसे लिखेंगे, C is not a subset of A, ठीक है। अब देखिए एक और Set हमने लिखा टू थ्री, क्या यह जो डी लिखा है टू थ्री उसके सभी एलिमेंट ए में है? तो आंसर आपका होगा हाँ। तो इसका मतलब है कि डी भी subset है किसका, ए का। देखिए subset बनाने का तरीका क्या है, जैसे ए में अगर वन टू थ्री एलिमेंट है तो आप एक भी एलिमेंट नहीं लीजिए, पैक कर दीजिए, एक एलिमेंट लीजिए पैक कर दीजिए, दो एलिमेंट ले लीजिए पैक कर दीजिए, या तीनों एलिमेंट ले लीजिए पैक कर दीजिए, तो वह हमेशा subset फॉर्म होगा। तो आप इस बेसिस पे यहाँ पर एक बात देख सकते हैं कि जो Empty set होता है वह हर Set का subset होता है। क्यों भाई ऐसा क्यों है? क्योंकि देखिए subset कब होगा, जब उसके सभी एलिमेंट ए में हो, मतलब ए का कोई subset कब होगा, जब उस Set के सभी एलिमेंट ए में हो। कहने का मतलब है कि उस Set में कोई ऐसा एलिमेंट ना हो जो ए के बाहर का हो। तो इसका मतलब है कि Empty set जो है उसमें कोई ऐसा एलिमेंट है ही नहीं जो ए के बाहर का हो। अब इसलिए Empty set में तो कोई एलिमेंट है ही नहीं है, है ना। इसका मतलब है Empty set जो है वह सभी Set का subset होता है। तो उसी बात को लिखा हमने, phi is subset of A. अब दूसरा फैक्ट देखिए, A is the subset of A, मतलब क्या, हर Set खुद का subset होता है। ऐसा क्यों भाई? देखिए बी ए का subset कब होता है, जब बी के सभी एलिमेंट ए में हो। तो इसका मतलब ए ए का subset कब होगा, जब ए के सभी एलिमेंट ए में हो। तो ऑब्वियसली ए के सभी एलिमेंट तो ए में है ही ना। तो इसका मतलब है कि हर Set खुद का subset होता है। अब दूसरी बात देखिए, हम लोग देखिए तीसरा पॉइंट देखिए, किसी Set अगर finite set है तो उसके कितने subset बन सकते हैं वह इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। कैसे, if number of element in A is P then total number of subset subsets of A is two to the power n। मतलब अगर किसी Set में n यहाँ पे p लिखे हैं तो आप n के जगह p लिख दीजिए। किसी Set में अगर p element है, डिस्टिंक्ट एलिमेंट p है, तो उसके टोटल subset होंगे two to the power p। देखिए जो रिजल्ट है इसका प्रूफ हम लोग यहाँ पे नहीं देख पाएंगे क्योंकि इसकी प्रूफ करने के लिए आगे हम लोग एक चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ पर डिस्कस करेंगे। फिलहाल फैक्ट के तौर पर यहाँ पे हम लोग नोट कर लेते हैं। मीनिंग क्या देखिए, अगर ए में यहाँ पर थ्री एलिमेंट है तो इसके टोटल नंबर ऑफ subset कितने बनेंगे, two to the power three, मतलब कितना, एट। तो अगर किसी Set में थ्री एलिमेंट है तो उसके टोटल नंबर ऑफ subset होंगे टू टू the power three और जो कि आएगा एट। वैसे ही कर सकते हैं किसी Set में फोर एलिमेंट है तो total number of subset two to the power four मतलब सिक्सटीन। ठीक है, अगला फैक्ट देखते हैं। अगर देखिए ए subset है बी का और साथ में बी जो है वह subset है ए का, मतलब क्या भाई, ए subset है बी का और बी subset है ए का, मतलब ए subset बी का भी हो और बी subset ए का भी हो, ऐसा केवल और केवल तब पॉसिबल होगा जब ए बराबर बी होगा। ठीक बात है, सही है। अब उसके बाद देखिए अगला पॉइंट देखिए, अगर ए subset है बी का, ध्यान देंगे, and A not equal to B है, ए subset है बी का और A not equal to B है, ठीक है, then A is called proper subset of B. Notation देखिए, ए बी कौन सा है, या इसको आप एक एग्जांपल के तौर पर ले सकते हैं। यहाँ पर हम लोग ए बी यूज कर रहे हैं तो आप समझिए, कहा गया कि कोई Set ए अगर बी का subset है लेकिन ए बी के बराबर नहीं है, तो हम लोग कहेंगे कि ए जो है बी का प्रॉपर subset है। मतलब subset तो है, कौन subset है, ए, लेकिन वह बी के बराबर नहीं है, तो इस Set को हम लोग कहेंगे बी का प्रॉपर subset है। और कोई Set अगर subset जो है वह प्रॉपर नहीं होगा तो उसके लिए हम लोग एक वर्ड यूज करते हैं इम्प्रॉपर। और एक बात ध्यान दीजिए, यह सिंबल भी कभी कभी यूज होता है, ध्यान रखेंगे। अगर ए subset है बी का तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, क्या, बी सुपर सेट है ए का। मतलब ए subset है बी का तो आप यह कह सकते हैं बी सुपर सेट है ए का, है ना। तो यह कहने का एक वे है, और कभी कभी सुपर सेट वर्ड यूज भी होता है, तो हम लोग कहीं सुपर सेट आ जाए तो इस बात को समझिए कि उसी बात को कहने का रिवर्स वे है। अगर ए subset है बी का तो आप उसको कह सकते हैं कि बी सुपर सेट है ए का। तो यहाँ पे जो यह डेफिनेशन हम लोगों ने देखा कि subset क्या होता है और subset के कुछ एग्जाम्पल्स देखे और subset के कुछ पॉइंट्स देखे कि subset में क्या क्या खास बातें होती हैं जो यहाँ पर हम लोग देख पाए हैं। मतलब क्या कि अगर कोई Set ए है तो Empty set उसका हमेशा subset होगा। दूसरा पॉइंट, हर Set खुद का subset होता है। तीसरा पॉइंट, अगर किसी Set में पी एलिमेंट हैं तो उसके total number of subset two to the power p होंगे। और एक बात हमने यह भी बताया कि अगर ए subset है बी का और बी subset है ए का तो यह केवल और केवल तभी पॉसिबल है जब A is equal to B हो, है ना। उसके बाद देखिए ए बी का subset है लेकिन ए बी के इक्वल नहीं है, तो subset तो है भाई, ए बी का subset है लेकिन इक्वल नहीं है, तो इसको हम लोग कहेंगे प्रॉपर subset. क्या कहेंगे? Proper subset, otherwise improper subset. और एक बात और कि अगर ए subset है बी का तो आप इसको यह भी कह सकते हैं कि बी सुपर सेट है ए का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हम लोगों ने subset देखे और subset से रिलेटेड कुछ फैक्ट देखे और उसको हम लोगों ने समझने की कोशिश की। अब हम लोग देखेंगे power set क्या होता है। तो पहले डेफिनेशन देखते हैं। लिखा गया power set of set A is denoted by P A It is set of all the subset of A. तो देखिए सबसे पहले आप ये जानिए कि power set किसी Set का होता है, ठीक है। जैसे कोई Set ए है तो उसका power set होगा, कैसे डिनोट करेंगे? पी ए से। पढ़ेंगे क्या? Power set of A. अब बात उठती है कि भाई यह होता क्या है, तो कहा गया कि यह Set होता है। किसका Set होता है? तो ये कहा गया कि ए के जितने भी subsets होंगे उनका Set होता है। तो इसका मतलब क्या, ए के जितने भी subsets हैं उनका एक Set बनाएंगे, उसी को कहेंगे हम लोग power set of A. Example से देखते हैं इसको। तो देखिए एक Set हम यहाँ पे ले रहे हैं वन टू थ्री, है ना। पहले हम इसके सभी subset लिखते हैं। तो देखिए पहले तो आप जानते हैं Empty set, एक एलिमेंट लिया पैक किया, एक एलिमेंट लिया पैक किया, थ्री लिया पैक किया। तो देखिए यह एक एक एलिमेंट एक एक Set बनाया हमने। अब दो दो ले लेते हैं, वन टू लिया पैक कर दिया, टू थ्री लिया पैक कर दिया, वन थ्री लिया पैक कर दिया, वन टू थ्री लिया पैक कर दिया। तो ये देखिए कि जितने भी subsets हो सकते हैं वह सभी subsets हमने लिख दिए। और अभी हम लोग पिछले टॉपिक में देखे थे कि अगर किसी Set में थ्री एलिमेंट हैं तो उसके टोटल subset होंगे two to the power three, मतलब एट। तो यहाँ पे जो एट Set लिख दिया, इन सबको अगेन पैक कर दीजिए और इसी Set को हम लोग कहेंगे power set of ए, मतलब इसको हम लोग लिखेंगे पी ए और रीड करेंगे power set of ए। अब यहाँ पे देखिए एक बात आप ध्यान दे रहे होंगे कि जो यह पी ए है उसके मेंबर्स Set के फॉर्म में। अब यहाँ पर देखिए, यह देखिए फाइव ना, वह पी ए का मेंबर है, Singleton set one P A का मेंबर है, Singleton set टू यह भी पी ए का मेंबर है। तो यह इसके जो मेंबर है पी ए के वह Set के फॉर्म में है और वह कौन से Set हैं, जो ए के subset हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए नोट करके हम कुछ पॉइंट लिख रहे हैं, उसको यहाँ पर आप ध्यान से देखिए। सबसे पहली बात यह देखिए, अगर हम पूछते हैं यहाँ पर कि क्या वन एलिमेंट है पी ए का, क्या power set में वन है, तो आप कहेंगे नहीं, पी ए में वन नहीं है, one doesn't belongs to P A. अगर हम आपसे यह पूछते हैं कि क्या सिंगलटन वन पी ए का एलिमेंट है, तो कहेंगे हाँ, सिंगलटन वन जो यह Set है वह पी ए का एलिमेंट है, ठीक बात है। अगर यहाँ पे एक बात और आप जब करिए, number of element in A is equal to P, अगर ए में पी एलिमेंट है then number of element elements in P A is two to the power P। मतलब अगर किसी Set में पी एलिमेंट है तो उसके power set में two to the power P element होंगे। क्यों? क्योंकि अगर Set में पी एलिमेंट है तो total number of subset two to the power P, और जो ए के subset है वही तो पी ए के एलिमेंट है, है ना। ठीक है, अगला पॉइंट देखते हैं, क्या फाई जो है वह पी ए का एलिमेंट है। तो यहाँ पर देखिए फाई जो है वह पी ए का एलिमेंट है। क्यों है भाई? क्योंकि फाई पी ए में है। अब उसके बाद देखिए अगर हम यह लिखते हैं कि क्या फाई पी ए का subset है, तो अब देखिए फाई पी ए का subset क्यों है? क्योंकि फाई जो है हर Set का subset होता है, तो पी ए भी तो subset है, इस पी ए भी तो एक Set है ना, तो फाई जो है पी ए का भी subset होगा। ठीक है, अगला पॉइंट, अब ये देखिए सिंगलटन वन जो है, अगर हम यह कहते हैं कि क्या subset है वह पी ए का, तो यह देखिए सिंगलटन वन पी ए का एलिमेंट है, subset नहीं है, है ना। अगर हाँ, अगर इसको आप पैक कर देंगे तो यह हो जाएगा पी ए का subset. ठीक बात है। अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं। तो अब देखिए क्या अगर हमने यह लिखा तो क्या यह पी ए का subset है? तो देखिए क्या हुआ, हमने एक एलिमेंट फाई लिया और उसको पैक कर दिया, तो ऑब्वियसली वह पी ए का subset हो गया, क्योंकि फाई देखिए पी ए का एलिमेंट है, तो जब इसको पैक कर देंगे तो वह पी ए का क्या हो जाएगा, subset. ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए फाई पी ए का एलिमेंट भी है और फाई पी ए का subset भी है, और Singleton set में फाई लिख रहे हैं तो वह पी ए का subset भी है, है ना। यह ऑब्जर्वेशंस हैं जिसको आपको ध्यान रखना है। अगली बात, अब यहाँ पे देखिए अगर कोई Set यक्स है वह ए का subset है, तो यह इस बात को इम्प्लाइज कर रहा है कि वह Set जो है एलिमेंट होगा किसका, पी ए का। अगर कोई ए का subset है तो वह पी ए का एलिमेंट है। तो अब हम लोग देखिए यहाँ पर यह देख पाए कि power set किसी Set का क्या होता है। तो कंक्लूजन के तौर पे क्या, power set किसी Set ए का पी ए से रिप्रेजेंट करते हैं। यह होता क्या है, यह Set होता है, किसका Set होता है, ए के जितने भी subset होते हैं उसका Set होता है। यह ध्यान देने वाली बात है कि पी ए के जो मेंबर होते हैं वह Set के फॉर्म में होते हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं ना, singleton one, singleton two, singleton three, यह सभी जो है पी ए के एलिमेंट है। साथ में हमने कुछ फैक्ट बताए। देखिए क्या कि अगर हम कह रहे हैं कि वन पी ए का एलिमेंट है तो नहीं, वन का एलिमेंट Set वाइज है, वन नहीं है, Singleton set one P A का एलिमेंट है। यह देख रहे हैं यहाँ पर singleton set one P A का एलिमेंट है। देखिए ये चीज़ें हम लिख क्यों रहे हैं, या हम लिख रहे हैं कि हम लोग यहाँ पे डिफ़िकल्टी क्रिएट होगी तो उसको फिर समझ पाएंगे और आगे मिस्टेक नहीं करेंगे, तो इसीलिए ये कुछ बातें हमने यहाँ लिखी हैं। अब देखिए अगर ए में पी एलिमेंट है तो उसके total number of subset two to power p होंगे, और जो ए के subset होंगे वही पी ए के एलिमेंट होंगे। इसका मतलब power set ऑफ ए में two to the power p element होंगे। अब देखिए फाइव पी ए का एलिमेंट है तो आपको दिख रहा है फाइव पी ए का एलिमेंट है। क्या फाइव पी ए का subset है? तो हाँ, क्योंकि बाय डिफॉल्ट फाइव सबका subset होता है, क्योंकि पी ए भी एक Set है तो फाइव पी ए का भी subset.
Singleton set वन को फिर पैक कर देंगे तो वह पी ए का क्या हो जाएगा, subset. मतलब इसके कोई भी एलिमेंट आप उठाइए, पैक करिए, एक एक या दो दो Set उठाइए, पैक करिए, वह पी ए का subset हो जाएगा, है ना। नोटिस करिए इसको। अब देखिए फाइव अगर पी ए का एलिमेंट था तो इसको उठाया और पैक कर दिया तो पी ए का subset हो गया। और यह भी ध्यान रखिए कि अगर कोई Set ए का subset है तो डेफिनेटली वह पी ए का एलिमेंट होगा। तो हम लोग यहाँ पे यह सीख पाए कि power set क्या होता है, power set को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं और कुछ फैक्ट हैं जिसको हम लोग यहाँ पर मेंशन किए, ठीक है। तो यह हम लोग देख पाए कि power set क्या होता है। अब हम लोग देखेंगे कि universal set क्या होता है। तो देखिए डेफिनेशन देखते हैं। लिखा गया set U is called universal set for set A B C if A B C are subset of U. देखिए कहा क्या जा रहा है, इसको समझिए कि अगर कुछ Sets गिवन हैं, जैसे एक Set ए है वन टू थ्री, दूसरा Set बी है टू फोर फाइव, तीसरा Set है वन फाइव सेवन। तो आपको एक ऐसा Set प्रेडिक्ट करना है या एक ऐसा Set बताना है जो इन Set को कंटेन किया हो, मतलब इनके एलिमेंट को कंटेन किया हो। मतलब क्या कि उन सभी Set के जो एलिमेंट हैं उस पर्टिकुलर Set में हो। तो अगर ऐसा कहीं पर है तो वह जो Set आप चूज करेंगे उसको कहेंगे universal set for A B C. अब देखिए यह तीनों Sets है ना, तो ये जो Set हमने लिखा है वह देख रहे हैं कि ए के भी सभी एलिमेंट इसमें है, बी के भी एलिमेंट इसमें सभी है, सी के भी एलिमेंट सभी है। मतलब ए बी सी जो है उन सब के लिए यह सुपर Set का काम कर रहा है। इसमें उतने एलिमेंट होने चाहिए, मतलब ए के, बी के और सी के तीनों के एलिमेंट होने चाहिए, उससे ज़्यादा एलिमेंट भी हो सकते हैं तो भी वह उसका universal set कहलाएगा। तो ये ध्यान दीजिए कि universal set जो गिवन Sets होते हैं उनका एक सुपर Set होता है जो उन सबके एलिमेंट को कंटेन किया होता है, और यह भी ध्यान रखेंगे कि उसमें एक्स्ट्रा एलिमेंट हो सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि universal set हम लोग प्रेडिक्ट कर सकते हैं गिवन Sets के लिए, बहुत से universal set हम लोग लिख सकते हैं, है ना। लेकिन आमतौर पे universal set गिवन होता है और उसके हिसाब से हम लोग को आगे काम करना होता है। फिर भी अगर आपको कोई universal set का एग्जाम्पल लेना है तो आप इस तरीके से इन Set के लिए और भी कोई Set ले सकते हैं universal set के तौर पे, जैसे one two three four five six seven eight है, आप नाइन लिख दीजिए, टेन लिख दीजिए। यह सभी जो Sets होंगे वह ए बी सी के लिए universal set का काम करेंगे। अब देखिए कि एग्जाम्पल समझते हैं। जैसे हमने कहा कि set of right angle triangle, एक दूसरा Set का Set ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल, एक तीसरा Set का Set ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल। हम कह रहे हैं कि एक आप universal set प्रपोज करिए तो आप क्या कर देंगे, set of all the triangles। क्यों? क्योंकि वह इन सभी के एलिमेंट्स को कंटेन किया हुआ है। इसका मतलब है कि वह जो Set होगा इन Set के लिए universal set का काम करेगा। और हमने यह बताया कि universal set आमतौर पे गिवन होता है और उसके हिसाब से कुछ चीज़ें पूछी जाती हैं, लेकिन अगर आपको प्रेडिक्ट करना है तो universal set आप ऐसे बता सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल हम और ले रहे हैं, जैसे हमने कहा कि a set of a set of all the male person, एक Set दूसरा है B set of all the female person, तीसरा Set है C set of male child, चौथा Set है D set of female child. तो हम कह रहे हैं कि भाई इनके लिए आप एक universal set बताइए, तो आप बता पाएंगे set of all the human being। क्यों? क्योंकि उसमें इन सभी के एलिमेंट कंटेंट है। इसका मतलब है set of all the human being universal set का काम करेगा। कोई कहेगा क्या और कोई Set ऐसा है जो इनके लिए universal set का काम कर सकता है, तो आप ये भी कर सकते हैं the set of all the living thing। क्यों भाई, लिविंग थिंग कह देंगे तो उसमें ह्यूमन बीइंग भी आ जाएंगे और भी एनिमल आ जाएंगे, लेकिन ह्यूमन बीइंग तो रहेंगे ना, ये चारों Set के मेंबर्स तो रहेंगे रहेंगे। इसका मतलब है कि यह भी Set universal set का काम करेगा। तो ये हम लोग देखें कि universal set क्या होता है, ठीक है। अब देखिए एक डेफिनेशन हम लोग और देखेंगे, intervals क्या होता है। intervals देखिए जो होता है वह रियल नंबर का एक सेक्शन होता है, कट होता है, मतलब एक subset होता है, कंटिन्यूड subset होता है, उसको हम लोग कहते हैं intervals. अब डेफिनेशन से पहले हम लोग देखेंगे, ध्यान दीजिए, कहा गया closed interval. सिंबल के तौर पे देखिए यह बड़े ब्रैकेट में लिखते हैं ए बी। इसका मतलब क्या होता है, यह एक Set है जिसमें रियल नंबर है। कौन से रियल नंबर है? जो ए से लेकर के बी तक है, मतलब ए भी है बी भी है और उसके बीच के जितने भी रियल नंबर हैं सभी इसमें इंक्लूडेड हैं। अब देखिए ऐसे देखिए, यह रियल नंबर लाइन हो गई, यहाँ पे नंबर जो ए है यहाँ पर है, बी नंबर यहाँ पर है, तो ए को भी इंक्लूड करना है, मतलब इसको भी हमने इंक्लूड किया, बोल्ड किया है, बी को इंक्लूड करना है और इसके बीच में जितने भी रियल नंबर हैं सभी रियल नंबर को इंक्लूड कर लेना है। तो इसको हम लोग कहेंगे closed interval ए बी, मतलब ए से लेकर के बी तक के सभी रियल नंबर, मतलब यह एक पूरा सेक्शन हो गया, कट हो गया रियल नंबर लाइन का, तो इसको हम लोग कहते हैं closed interval. अब एक देखिए एग्जांपल देखते हैं यहाँ पर, जैसे two three, close interval two three ना, तो इसका मतलब x such that x element of R, x greater than or equal to two and less than or equal to three. अब देखिए नंबर लाइन पर यहाँ टू है, यहाँ पे थ्री है, closed interval है ना, तो टू को भी इंक्लूड करना है, इंक्लूड किया, थ्री को भी इंक्लूड करना है और बीच के सभी नंबर को हम लोगों ने इंक्लूड कर लिया। तो इस intervals को हम लोग पढ़ेंगे closed interval two three. तो आप समझ गए होंगे कि closed interval क्या होता है। अब देखिए एक open interval भी होता है। open interval यहाँ पे देखिए ब्रैकेट उल्टा लगा देते हैं, या आप छोटा ब्रैकेट भी यूज कर सकते हैं, वैसे हम लोग उल्टा ब्रैकेट यूज करते हैं। इसमें क्या होगा, x such that x element of R, x greater than a and less than b। अब देखिए इसमें इसमें अंतर क्या है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बाउंड्री इंक्लूडेड है, इक्वल है। open interval में बाउंड्री इंक्लूडेड नहीं होती है। जैसे अगर यहाँ पे ए बी लिखा गया है तो ए को एक्सक्लूड करना है, बी को एक्सक्लूड करना है, मतलब ए को छोड़ना है और बी को छोड़ना है, उसके बीच के सभी नंबर्स को हम लोग को लिख देना है। जैसे देखिए नंबर लाइन पर यहाँ पर देखेंगे आप तो यह लिखा गया ना, ए को देखिए छोड़ा गया, यहाँ पे सर्किल बनाया तो गया है लेकिन इसमें बोल्ड नहीं किया गया, मतलब ए को आप नहीं लेंगे, बी का सर्किल बनाया गया लेकिन वो बोल्ड नहीं किया गया, बी को नहीं लेंगे, लेकिन बीच के सभी नंबर्स आप लेंगे। तो यह जो Set बनेगा उसको हम लोग कहेंगे open interval ए बी, इसमें बाउंड्री इंक्लूडेड नहीं होती है। तो ऐसा इंटरवल जिसमें बाउंड्री इंक्लूडेड नहीं हो, जैसे हम कह रहे हैं open interval two three, इसका मतलब हम कहना चाह रहे हैं टू के बाद वाले सभी नंबर और थ्री के पहले वाले, मतलब टू और थ्री के बीच के सभी रियल नंबर, तो इसको हम लोग कहेंगे open interval two three. न तो टू इंक्लूडेड होगा और न ही थ्री इंक्लूडेड होगा। तो यह closed interval और open interval होता है। ऐसे ही देखिए सेमी closed interval भी होता है। जैसे अगर हम ये देख रहे हैं ऐसे आधा उल्टा लगा दिया और इसको हम कहते हैं सेमी open interval या सेमी closed interval, मतलब आधा ओपन है आधा क्लोज्ड है। तो अगर ऐसा है मतलब यह ओपन है ना, तो यह बाउंड्री इंक्लूडेड नहीं है और यह बाउंड्री इंक्लूडेड है, तो इसको हम लोग सेमी closed interval कहिए या सेमी open interval कहिए। और कहीं पे अगर ऐसा लिखा जा रहा है तो आप इसको यह समझिए कि ए इंक्लूडेड है और बी इंक्लूडेड नहीं है। तो यह हम लोगों ने देखा कि इंटरवल क्या होते हैं। तो इंटरवल क्या होते हैं, कंटिन्यूड subset होते हैं रियल नंबर के, मतलब रियल नंबर का एक सेक्शन कट होता है इंटरवल, और उसको हम closed interval जब बाउंड्री इंक्लूडेड हो और बीच के numbers, open interval boundary excluded हो लेकिन बीच के नंबर हो, और वैसे ही सेमी इंटरवल भी हम लोग यहाँ पर देखते हैं। अब ये ध्यान दीजिए कि अगर कोई इंटरवल है और ए बी डिस्टिंक्ट है, है ना, जैसे open interval two three है या closed interval two three है या open interval अगर हम टू थ्री यहाँ पे लिख देते हैं, तो यह जो इंटरवल लिखे गए हैं इसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे। क्यों? क्योंकि इसमें देखिए टू से बड़े और थ्री से छोटे, तो कितने नंबर्स हो गए, बहुत से रियल नंबर हो गए ना, इनफाइनाइट रियल नंबर हो गए। इसका मतलब है यह इंटरवल जो है इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट इसमें कंटेंट है, इसका मतलब यह infinite set होगा। ठीक है, वैसे ही यह भी infinite set होगा। तो अब इस आर्टिकल में देखिए हम लोगों ने सीखा कि इंटरवल क्या होता है, क्लोज इंटरवल क्या होता है, open interval क्या होता है, सेमी इंटरवल क्या होता है और उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो अभी तक देखिए हम लोग सीख क्या पाए आज, Set को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करते हैं, डिफरेंट टाइप के Sets देखे। उसके बाद हम लोगों ने subset के बारे में पढ़ा, power set के बारे में पढ़ा, universal set के बारे में पढ़ा, intervals क्या होते हैं इसके बारे में पढ़े और कुछ फैक्ट को देखे। तो आज के लेक्चर में इतना ही। देखिए ये जो Set है, अगर कॉन्सेप्ट वाइज आप करेक्ट हैं तो यह बहुत इजी सब्जेक्ट है और मैथ तो इजी सब्जेक्ट है, Set एक इजी टॉपिक है। तो इसका मतलब है कि कॉन्सेप्ट की अगर क्लियरिटी है तो इस चैप्टर में जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो बहुत आसानी होगी टर्म्स को सीखने में। तो अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे डिफरेंट टाइप के ऑपरेशंस, मतलब Set में कैसे ऑपरेशंस डिफाइंड है वह हम लोगों में पढ़ेंगे इस टर्म को। आज के लिए इतना ही, और मैथ की SKY के साथ पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। Thank you.